हे गाइस तो आज हम बनाने वाले हैं बिना चिकन मटन के अंडे का नरगिसी कोफ्ता। और देखिए यहाँ पे कितने अच्छे दिख रहे हैं। तो अभी हम इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। आप इसे इफ्तारी में भी बना के खा सकते हैं, आपको बहुत पसंद आएंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने ले लिया है सोयाबीन और इसे सोयाबीन को मैंने गर्म पानी में भिगा के रख दिया था एक घंटे के लिए और ये अच्छे से फूले हुए हैं, आप देख सकते हैं एकदम नरम हो चुके हैं। और इसे अभी हम पीस लेंगे मिक्सर के जार में डाल के। तो इसे हमें बारीक पीसना है बिना पानी डाले हुए। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसे पीस लिया है अच्छे से, आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से बारीक हो गए हैं। तो इसी तरह से हमें पीस लेना है। साथ ही में मैंने यहाँ पे दो आलू लिए हैं, इसे भी हम इसके अंदर ग्रेट करके डाल देंगे। आप कोई भी ग्रेटर का यूज़ कर सकते हैं। और इस देखिए हमने यहाँ पे आलू भी ग्रेट कर लिया है। इसी के साथ में अब हम इसके अंदर कुछ मसाले डालेंगे। तो मसालों में मैंने यहाँ पे लिया है काला नमक, साथ ही में मैंने ले लिया है यहाँ पे चाट मसाला, उसी के साथ मैंने ले लिया है लाल मिर्च, गरम मसाला और ये मैंने ले लिया है ऑरिगेनो। और सब है ना एक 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 टेबल स्पून है। और साथ ही में मैंने सादा नमक भी लिया है। तो इसे भी अब हम इसके अंदर डाल देंगे। तो देखिए इसके अंदर मैंने सब डाल दिया है। तो अब इसके साथ ही हम इसके अंदर ऐड करेंगे, ये मैंने थोड़ा सा धनिया और थोड़ा सा पुदीना काट के ले लिया है, ये दोनों मिला के एक मुट्ठी होगा। इसे भी अभी हमें इसमें ऐड मैंने कर लिया है। और साथ में अब हम इसके अंदर डाल देंगे एक टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे मैं इसे ऐड कर देती हूँ। और अब हमें इसके अंदर और कुछ नहीं ऐड करना। आप अगर चाहें तो कोई भी मसाला इसके अंदर स्किप कर सकते हैं या अगर आपको कुछ ऐड करना हो तो आप कर सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे अच्छे से इसे मिला रही हूँ, ये कितने अच्छे से मिल गया है। तो आप इसे है ना चेक कर लेना एक बार कि ये गीला ना हो, इस तरह से आप उठा के देखिएगा। अगर इसके अंदर आपको थोड़ा बहुत मॉइस्चर ज़्यादा लग रहा हो ना तो इसके अंदर आप कॉर्नफ्लावर या बेसन ऐड कर दीजिएगा, नहीं तो ये तेल में फटने लगेंगे। आप एक बार देख लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए मैंने तीन अंडे को बॉईल करके और इसे बीच में से काट लिया है। आप चाहें तो अक्खा अंडा भी ले सकते हैं और या फिर आप एक अंडे के चार भाग भी कर सकते हैं। तो अब चलिए हम कबाब की शेप बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने हाथ को चिकना कर लिया है तेल लगा के। तो यहाँ पे मैं मिक्सचर उठाऊंगी और देखिए इस तरह से मिक्सचर उठा के ना हमें हाथ पे रखना है, इसे फैलाना है। और जो हमारा अंडा है ना जिसका येलो वाला पार्ट है, वो येलो वाला पार्ट नीचे रहेगा। तो इस तरह से हमें लेके अच्छे से इसे बंद करना है, दोनों हाथ से अच्छे से प्रेस करके इसे बंद करना है। ज़्यादा मिक्सचर लेने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो उससे अंडा है ना इतना टेस्टी नहीं लगेगा खाने में। तो इसके लिए ये थोड़ा ही मिक्सचर लेके इसे अच्छे से बंद करना है, लेकिन चारों तरफ से अच्छे से ये कोट हो जाना चाहिए, अच्छे से बंद हो जाना चाहिए। और आप है ना इसे इस तरह से बनाइए। और अगर आपको ये गीला लग रहा हो तो आप इसके अंदर कॉर्नफ्लावर या बेसन ज़रूर ऐड करें, नहीं तो ये तेल में फट जाएंगे। तो इसके लिए देखिए यहाँ पे मैं अच्छे से इसे चिकना कर दे रही हूँ और आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही अच्छे से बन गए हैं, रेडी हो गए हैं। तो देखिए यहाँ पे इस तरह से रख दीजिए, ये बिल्कुल भी फटेंगे नहीं। और यहाँ पे हमने छः कबाब रेडी कर लिए हैं और इसके साथ ही मैं, मैंने <clears throat> यहाँ पे आपको दिखाती हूँ कि इसके अंदर है ना, देखिए हमारे पास इतना मिक्सचर बच गया है। तो आप इसका, इसको टिक्की का शेप दे के बना सकते हैं, नहीं तो बॉयल अंडा करके भी आप इसे बना सकते हैं जैसे हमने अभी बनाया है। तो यहाँ पे चलिए अब हम तेल की तरफ चलते हैं। तो देखिए हमारा तेल यहाँ पे हमने रख दिया है गर्म होने के लिए। तो ये तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। तो इसके अंदर मैं इस तरह से उठा के सारे कबाब इसमें डाल दूँगी। देखिए आप पहले एक कबाब डाल के चेक कीजिएगा कि वो फट रहा है कि नहीं फट रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा कबाब फट नहीं रहा है। तो आप इसके अंदर अगर आपका कबाब फट रहा हो तो आप याद से इसके अंदर ज़रूर मैदा या कॉर्नफ्लावर या बेसन मिलाइए और इसे अच्छे धीरे हाथ से, स्लो हाथ से एकदम पलटिएगा, नहीं तो ये फट जाएंगे। तो देखिए आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से पलट गए हैं, ये चारों तरफ से अच्छे से लाल हो रहे हैं। तो हमें एकदम अच्छा क्रिस्पी लाल करना है। आप देख सकते हैं कि कितना लाल हो गया है और कितना क्रिस्पी दिख रहा है, ऊपर से ही आप देख के पता कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने आपको काट के भी दिखा दिया है। तो ये बिल्कुल भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि ये चिकन और मटन के बगैर बना हुआ है। इसका टेस्ट भी बहुत लाजवाब आता है। इसके ऊपर आप नींबू निचोड़िए, इसे सॉस के साथ, हरी चटनी के साथ एंजॉय कीजिए और साथ ही में हरी मिर्च का भी आप यूज़ कीजिए। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, हमारे घर में ये सबको बहुत पसंद आते हैं। तो इफ्तारी में आप ज़रूर इसे बनाइए। आपको ये रेसिपी कैसी लगी? Thank you.